ओल्राइट दोस्तों आसकर नामीनी देव पटेल जिनको आपने स्लमडॉप मिलिनियर में देखा होगा अनिल कपूर के साथ जिसने आसकर रवोड जितना अपने टाइम पे तो वो देव पटेल आप बड़े हो चुके हैं और उनकी फ़र्स डेब्यूट फिल्म जो उनने जो चुका है बहुत जादा रॉव एक्शन सांपर दिखने हो वाला है मला वास्ट ऑफ इट्स टाइप ऐसे इंडियन सिनिमा में ऐसे खुछ आपको देखने को मिलेगा ऐसे रॉव एक्शन होने वाले इस पूरी मूवी में पहले करते हैं मूवी का रियाक्शन फिर बाद हूँ परदा म्यूजिक यार जब में बहुत चोटा था मेरी माँ कहानी सुनाय करती थी हनुमाँ जी एक राक्शस राजा और उसकी सेना की वो एक राज्यों पे आग और गैर बरसाते रहें जब तक तक उनका सामना प्रजा के रक्षक से नहीं होगा वो सफेद पंदर सफेद बंदर रहा है तो मैं यार यह तो बूरी ला लग रहा है इस नॉट सफेद बंदर यार थोड़ी बहुत कॉंटरवर्स्री जो हो सकती है मूवी को लेकर आई तिंग सो इंडिया में तो हो सकती है मैं करुंगा है इस्टो लोगा पनी अप भूल जाते है उनका ंजाम भात पुरा होता है अगर यह सब नहीं चे Уशादें Thousande तो तुमधहांगा है काम कर horrific अजभ मुष्थ कंचावी म्यूजिक देने-りました वहाण हो टूमन पुरी करदा है एखनाती है नानमन आगयों निकी मेना आज बड़ाबम और कड़क हैद लाजाव इस फॉर्टो तो और एख इमने ने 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 एख गजूसिक यार मैं ओछाएंटि दव एकोड़ मैं तही दू रेक्ट है जैने लड़ की खरव आ, साथ प्रु करों दुमर्यात्मर अव обяз उधान्दम नहीं तरेगगा बटा मैं गॉपासधर सेखत ड्यौ टो मैं थूदू AAAयल रडट ग είναι अव्त धॉज्फ दूforcement चीज़ कि तुम कॉल हो कि तुम कॉल हो एक चोटी सिचिनारी जाओ भी एडिक्या चला करक सकती है मिरी माग की तुगा लेड़ी एड़ी एड़ी क्या आप ये कमाल शी भाइ नेक अरेड़ी है लुद्ट क्याओ हर प्याओ वही कॉँक्स कह सकता है बंदे की पहली डारेटर्श फिल्म है यार बंदे ने क्या स्टन्स डारेट कर रहे एख जो अक्शन अडिरेक्शन हम लेखे आया है है हॉलिवड मूवीज में लिवल उस लेवल का यार action choreograph कर रहा है इस पूरी मूवी में मतलब हमारे Indian ritual से फिल्म inspired इसके description box में भी ऐसे लिख रहा है कि हनुमान जी से inspire है मलब जो उनकी strength उनकी तागत और जो उनके सिधानत है तो उसको लेकर ये character आगे बढ़ता है तो वहां से वो relation लेता है बट यार इस मूवी में देख रहा है वो सफेद बंदर को काला गोरिला टाइप का मास्ट में रहा है मलब वह लिंक वैसा तो होता नहीं है मलब हमारे हां controversy हो सकती है इंडिया में और बहुत से news भी आर गए हां भी controversy टाइप को ये content बन सकता है मूवी में एक ही community को लेकर disrespectful या फिर टारेट किया होगा तब यह controversy बन सकती है और वाइस एक्शन्स है यार इंडियन सिनिमा भी देखा नहीं गया हां यह जो टाइगर 3 हो गया लाइगर हो गया और इस टाइप के एक्शन्स हमारे बॉलिवूड ने भी ट्राइब कर रहे ब पहुत जादा बैठरिन काटा गया है जो इंडियन म्यूजिक से में इस्तवाल कर रहा है यार इसे के लिए पैन इंडिया लेवल मूवी नहीं पूरे इंटरनेशनल लेवल पर यह release होने वाली है मतलब इंडियन कल्चर एंड रिचुल्स को लेकर यह मूवी पार और भी ज चुका है उसको ऐसा दिखाना हमारी इंडिया को अच्छा नहीं लगता बहुत जादा अच्छी सीटीज भी है आप उसका रिफरेंस ले सकते हो थोड़े कानी में हिर्फे कर सकते हो बट यार वो स्लम डॉक मिलिनेर से आज तक चलता रहा है तो देखते हैं कितने कॉंट्र स्यागी रेक्शन स्विडियों में तिल देन ज्याहिन वादे मातरम सायोनारा